नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Defence Simplified चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं DRDO द्वारा Indian Navy के लिए डेवलप किए जा रहे TEDBF यानी twin engine deck based fighter के बारे में। हाल ही में DRDO चीफ श्री जी सतीश रेड्डी जी ने एक वेबिनार में TEDBF से रिलेटेड कुछ क्रिटिकल डिज़ाइन अपडेट शेयर की हैं, जिसके तहत हम TEDBF में इम्प्रूव डिज़ाइन फीचर्स को देख सकते हैं और आज इस वीडियो में हम उन्हीं चेंजेस के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम इसके फ्रंट फ्यूजलाज के डिज़ाइन चेंजेस की तरफ देख सकते हैं, जो कि DRDO ने इसके रडार क्रॉस सेक्शन को इम्प्रूव करने के लिए किए हैं। लगता है DRDO ने इसका फ्रंट सेक्शन एमका से बोरो किया है, जो कि एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर डिज़ाइन है। इसकी वजह से TEDBF को एक एडवांस डिज़ाइन तो मिलता ही है, साथ ही में इसकी वजह से TEDBF का डेवलपमेंट टाइम और कॉस्ट भी रिड्यूस हो जाता है। दूसरा डिज़ाइन चेंज इसके वाइडर कॉकपिट लेआउट के रूप में किया गया है, जो कि ना सिर्फ TEDBF के पायलट को एक बेटर डेक व्यू देगा, बल्कि साथ ही में इसकी वजह से इसके नोज गियर में कैटपुल्ट हुक को माउंट किया जा सकेगा, जिसका यूज़ ईमल्स यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एयरक्राफ्ट लॉन्च सिस्टम में किया जा सकेगा। इसकी वजह से TEDBF के कैरियर ऑपरेशंस बहुत ही फास्ट हो जाएंगे और यह एयरक्राफ्ट अपने मिशंस को ज़्यादा अच्छे से करने में सक्षम होगा। तीसरा डिज़ाइन चेंज इसके डेल्टा विंग में किया गया है, जिनका साइज अब और भी बड़ा कर दिया गया है। इस चेंज को करने के दो फायदे हैं। पहला यह कि TEDBF अब ज़्यादा फ्यूल को कैरी करने में सक्षम होगा और दूसरा यह कि अब इस एयरक्राफ्ट के विंग्स को फोल्ड किया जा सकेगा, जो कि एक कैरियर बेस्ड फाइटर के लिए बहुत ही आवश्यक टेक्नोलॉजी है, क्योंकि विंग फोल्ड होने पर यह एयरक्राफ्ट अब कम डेक स्पेस लेगा। अगर हम ध्यान से देखें तो इसके विंग्स का डिज़ाइन Tejas के अर्लियर वेरिएंट से कम बल्कि यूरोफाइटर टाइफून के विंग से ज़्यादा मिलता है। श्री जी सतीश रेड्डी जी ने यह कंफर्म किया है कि TEDBF ना सिर्फ ins vikrant से ऑपरेट करेगा, बल्कि फ्यूचर में mig29 को रिप्लेस करके ins vikramaditya से भी ऑपरेट करेगा। चौथा design change closed coupled canards के रूप में किया गया है, जो इसको ज़्यादा मैन्यूवर करने की क्षमता तो देता ही है, साथ ही में इसको लो स्पीड्स पर बेटर हैंडलिंग भी देता है, जिसकी वजह से इस एयरक्राफ्ट की कैरियर लैंडिंग्स इंप्रूव हो जाती है और ड्रैग भी रिड्यूस हो जाता है। इन सभी डिज़ाइन चेंजेस के बाद TEDBF का maximum take off weight 24 ton से बढ़कर 26 के अराउंड हो गया है। इसका मतलब इसका एम्प्टी वेट भी बढ़कर अब 12 टन्स के पास हो जाएगा, जो कि रफाल के 11 टन्स और mig29 के 10.5 टन से ज़्यादा है। ये weight increase mainly larger wing section की वजह से होगा। इसके अलावा विंग फोल्डिंग मैकेनिज्म के आ जाने से दोनों विंग्स में एक्स्ट्रा 140 से 150 केजी का वेट भी बढ़ जाएगा। तो आज इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। जय हिंद।